हेलो गाइज, आज के इस video में जानेंगे उत्तोलक, आलंब, उत्तोलक के प्रकार। अगर आपसे पूछ दिया जाए उत्तोलक क्या है, किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा लिखिए, उत्तोलक के कितने प्रकार हैं, तो सब कुछ डिटेल्स में बताया हूँ। चलिए शुरू करते हैं। उत्तोलक लीवर, ऐसी व्यवस्था जिसमें किसी भारी बोझ को किसी आलंब के गिर्द बल लगाकर उठाया जाता है, उत्तोलक कहलाता है। परिभाषा को आप नोट करिए, अब देखिए आपको कैसे समझ आएगा। परिभाषा कह रहा है ऐसी व्यवस्था जिसमें किसी भारी बोझ को, यहाँ पर ये क्या है, भारी बोझ है, ठीक है, आलंब के गिर्द, ये आलंब है, आलंब को हम टेक बिंदु भी कह सकते हैं, ठीक है, तो टेक बिंदु के गिर्द यहाँ पर क्या है, ये प्रयास बिंदु, तो यहाँ से बल लगा करके इसे अगर उठाया जाता है तो यही कहलाता है उत्तोलक। ओके, उत्तोलक का मतलब आप ये समझ लीजिए एक सीधी या टेढ़ी छड़ होती है। उत्तोलक को आप इस तरह भी परिभाषित कर सकते हैं, यदि एक छड़ के किसी बिंदु को नियत कर उसके दूसरे सिरे पर बल लगाकर किसी भारी वस्तु को उठाया जा सके तो इस व्यवस्था को उत्तोलक कहते हैं। समझिए इसे, साफ साफ परिभाषा में लिखा हुआ है कि यदि एक छड़ के किसी बिंदु को नियत कर, ये एक छड़ है, इसके पास तीन बिंदु है, इसको हम नियत मान लिए, ठीक है, इसको हम नियत कर दिए, तो इसको नियत कर दूसरे सिरे पर बल लगाकर, यहाँ से हम बल लगा रहे हैं, तो बल लगाकर यहाँ पर भारी चीज़ जो है इसको अगर हम उठा रहे हैं तो इसे अगर उठाया जा सकता है तो ये जो व्यवस्था है ना, यही कहलाता है उत्तोलक, ठीक है। आलंब, ये तो आपको आसानी से समझ आ गया होगा। आलंब को हम टेक बिंदु भी कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं फलक्रम। तो जिस निश्चित बिंदु के चारों ओर उत्तोलक की छड़ स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है या घूमने का प्रयास करती है, उस जगह को आलंब कहते हैं। यहाँ पर देखिए, जिस निश्चित बिंदु के चारों ओर उत्तोलक का ये जो छड़ है यह घूमती है या घूमने की प्रयास करती है, तो यही क्या कहलाती है, आलंब। आलंब को आप टेक बिंदु भी कह सकते हैं, मैंने अभी अभी ही बताया है आपको। उत्तोलक के प्रकार, टाइप्स ऑफ लीवर्स। उत्तोलक तीन प्रकार के होते हैं। पहला, प्रथम श्रेणी का उत्तोलक, दूसरा, द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक, तीसरा, तृतीय श्रेणी का उत्तोलक। तो चलिए एक एक करके बारी बारी समझते हैं।
प्रथम श्रेणी का उत्तोलक वैसा उत्तोलक जिसमें टेक बिंदु मध्य में हो तथा प्रयास एवं भार बिंदु किनारे पर हो तो प्रथम श्रेणी का उत्तोलक कहलाता है, जैसे में कैंची, प्लास, ढेंकी आदि। प्रथम श्रेणी का उत्तोलक, इसका जो परिभाषा था इस तरह था कि वैसा उत्तोलक जिसमें टेक बिंदु यानी आलंब बिंदु जो हो वो बीच में हो, मध्य में हो तथा प्रयास बिंदु और भार बिंदु वो क्या हो, किनारे पर हो, तो यह जो है प्रथम श्रेणी का उत्तोलक कहलाता है। उदाहरण में समझिए, प्रथम श्रेणी का उत्तोलक यह है कैंची। कैंची के मध्य में क्या है, ये टेक बिंदु है यानी आलंब बिंदु, और इसके जो आगे है वो है भार बिंदु, और यहाँ से क्या करते हैं हम लोग, प्रयास करते हैं, तो ये दोनों क्या है, प्रयास बिंदु है। तो ठीक है, कैंची हमारा क्या है, प्रथम श्रेणी का उत्तोलक। प्लास, ये भी प्रथम श्रेणी का उत्तोलक का उदाहरण है। देखिए मध्य में क्या है, टेक बिंदु, इसके आगे क्या है, भार बिंदु, और ये दोनों क्या है, प्रयास बिंदु। यहाँ से ही हम लोग प्रयास करते हैं और यहाँ से क्या करता है, घूमता है, तो ये क्या है, आलंब बिंदु। ढेंकी में देख लीजिए, यहाँ पर यह है टेक बिंदु, इसके पीछे क्या है, प्रयास बिंदु, और आगे क्या है, भार बिंदु। I hope आप प्रथम श्रेणी का उत्तोलक समझ गए होंगे। द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक वैसा उत्तोलक जिसमें भार बिंदु मध्य में हो तथा प्रयास एवं टेक बिंदु किनारे पर हो, द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक कहलाता है। जैसे में यह है सरौता, इसके बीच में क्या है, भार बिंदु, यहाँ से क्या लगता है, भार लगता है, और यहाँ क्या है, आलंब बिंदु यानी टेक बिंदु, और यहाँ है प्रयास बिंदु। ठीक है, यह है एक पहिए वाला ठेला, इसके आगे क्या है, टेक बिंदु, इसके मध्य में भार बिंदु, और इसके पीछे क्या है, प्रयास बिंदु। यह द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है। ठीक है, अब समझते हैं तृतीय श्रेणी का उत्तोलक। वैसा उत्तोलक जिसमें प्रयास बिंदु मध्य में तथा भार बिंदु एवं टेक बिंदु किनारे पर हो, तृतीय श्रेणी का उत्तोलक कहलाता है। जैसे में चिमटा, हल, मनुष्य का हाथ इत्यादि तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है। तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है यह है चिमटा, इसके आगे क्या है, भार बिंदु, बीच में प्रयास बिंदु, यहाँ से ही हम लोग चापते हैं, और यहाँ से है टेक बिंदु, ठीक है, यानी आलंब बिंदु। I hope इस video में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है आसानी से आ गया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो इस video के कमेंट में लिखकर जरूर जाइएगा। चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।